हाई शुगर लेवल्स यानी कि एक ऐसी कंडीशन जिसे हम हाइपरग्लाइसीमिया भी कहते हैं। आपके पैनक्रियास एक हार्मोन रिलीज करती है बॉडी जिसका नाम होता है इंसुलिन। इंसुलिन कई कई बॉडीज में कम भी पाया जाता है, जो फर्दर ऑन एक डिजीज का नाम भी ले लेता है जिसे हम डायबिटिक वन कहते हैं। और कई कई बॉडीज में आपके जो सेल्स होते हैं वो रेजिस्ट करने लगते हैं इस इंसुलिन में, यानी कि आपकी बॉडी सही मात्रा में इंसुलिन प्रोड्यूस करती है लेकिन आपके सेल ही उसे रेजिस्ट करते हैं, वो अपनाते नहीं है। तो यहाँ पे आप डायबिटिक टू कहलाते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ सोलह ऐसे साइन जो कि आपकी बॉडी आपको बता रही है कि आपके बॉडी में ब्लड शुगर लेवल्स में जो शुगर का मात्रा है वो बढ़ी हुई है। इसके साथ ही आठ ऐसे साइन मैं आपको ये बताऊंगा जिससे आपको पता चल जाएगा कि आप डायबिटिक हैं। ठीक है, नंबर सिक्सटीन पे आता है एक्सेस यूरिनेशन। एक आम आदमी चार से सात बार यूरिनेट करने जाता है, लेकिन जिन लोग के ब्लड में शुगर के लेवल ज्यादा होते हैं उनको काफी बार ज्यादा वॉशरूम जाना पड़ता है। क्यों? क्योंकि आपकी बॉडी जो है एक्स्ट्रा शुगर को निकालना चाहती है आपकी बॉडी से, तो कैसे निकालेगी? यूरिन के थ्रू। तो अगर आपको बाथरूम ज्यादा आ रहा है, पॉसिबल चांसेस है कि आपके ब्लड में शुगर का लेवल बढ़ा हुआ हो सकता है। नंबर पंद्रह, आपका ब्लड विजन होना, यानी कि आपको धुंधला दिखाई देना। यानी कि अगर आप एक ऐसे बंदे हैं जिनको सडनली धुंधला दिखाई देना शुरू हो चुका है, पॉसिबल है कि आपके ब्लड में शुगर का लेवल जो है वो बढ़ चुका है, क्योंकि आपका जो लेंस होता है आंखों के अंदर वो स्वेल हो जाता है हाई ब्लड शुगर के कारण, जिसकी वजह से आपका जो विजन है वो ब्लर हो जाता है। नंबर चौदह, डिफिकल्टी कॉन्सेंट्रेटिंग। जी हाँ, अगर आप एक ऐसे बंदे हैं जिनको कॉन्सेंट्रेट करने में प्रॉब्लम आ रही है तो हो सकता है कि ये आपके ब्लड में हाई शुगर लेवल्स के कारण हो रहा हो। नंबर तेरह, ड्राई माउथ। इसमें होता क्या है, जब आप एक्सेस मात्रा में यूरिनेट कर रहे हैं तो सीधी सी बात है आपकी बॉडी से पानी निकल रहा है। जब पानी ही निकल रहा है तो आपको ऑब्वियसली आपके मुंह में ड्राइनेस देखने को मिलेगी मिलेगी। नंबर बारह, इंपोर्टेंसी इन मैन। यहाँ पर अगर आपके ब्लड में शुगर के लेवल बढ़े हुए होते हैं तो आपकी बॉडी में जो नर्व्स होती हैं वो डैमेज हो जाती है, जिसके वजह से ब्लड का सर्कुलेशन जो है वो ठीक से आपके पैनल एरिया यानी पेनिस एरिया तक नहीं पहुंच पाता, जिसकी वजह से आपको इरेक्टाइल डिसफंक्शन जैसी प्रॉब्लम्स भी आती हैं और आप परफॉर्म नहीं कर पाते। नंबर ग्यारह, बार बार बीमार पड़ना। अगर आप बार बार बीमार पड़ रहे हैं तो इसका मतलब ये भी है कि आपका इम्यून सिस्टम जो है वो इफेक्ट हुआ है। क्यों? क्योंकि आपकी बॉडी में जो ब्लड में शुगर लेवल्स हैं वो बढ़े हुए हैं। तो अगर आप एक ऐसे बंदे हैं जो बार बार बीमार पड़ रहे हैं, do check your sugar levels. Number ten, slow healing of wounds. इसका मतलब ये है कि अगर आपको कहीं चोट लग गई है और वो सही नहीं हो रही over the period of certain time, तो आपको समझ जाना है कि आपके ब्लड में जो शुगर का लेवल है वो बढ़ा हुआ है, जिसकी वजह से आपका इम्यून सिस्टम भी खराब हो रहा है और आपकी जो चोटें हैं वो सही नहीं हो रही हैं। Number nine, high blood sugar की वजह से पेट में समस्या होना। इसमें आपका कॉन्स्टिपेशन भी हो सकता है या फिर आपको बहुत ज्यादा नोजिया हो सकता है और साथ के साथ ही पेट में दर्द भी हो सकता है। नंबर आठ, कॉन्स्टेंट फटीग। जब भी आप कुछ खाते हैं तो पैनक्रियाज से एक हार्मोन रिलीज होता है, जैसे कि मैंने आपको बताया इंसुलिन। वो क्या काम करता है, वो खाने से एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स को निकालता है और आपकी बॉडी को डिलीवर करता है, जिससे आपकी बॉडी फंक्शन कर पाती है। लेकिन जब ये ही लो होता है तो आपकी बॉडी में एनर्जी की कमी रहती है, जिसकी वजह से आपको थकान महसूस होती है। नंबर सातवां, बहुत ज्यादा प्यास लगना। अब देखो इसका कॉन्सेप्ट मैं समझा देता हूँ। आपकी बॉडी में इंसुलिन के लेवल कम है, आपकी बॉडी में शुगर का लेवल बढ़ा हुआ है, तो बढ़ा हुआ शुगर को बॉडी जो है यूरिनेशन के थ्रू निकालना चाहती है, तो इसलिए आप बार बार बाथरूम जा रहे हैं। जब आप बाथरूम जा रहे हैं तो उस टाइम पे सिर्फ शुगर नहीं निकल रही, उससे पानी भी निकल रहा है, जिसकी वजह से आपको बार बार प्यास लगती है। नंबर छठा, आपकी स्किन जो है ड्राई एंड इरिटेटेड हो जाती है। जी हाँ, जब आपकी बॉडी से एक्सेस वाटर निकल जाता है तो यहाँ पे हाइड्रेटिंग प्रॉपर्टीज जो वाटर की होती है वो आपकी स्किन पर मॉइस्चर भी रिटेन करके रखती है, जिसकी वजह से आपकी जो स्किन है चैपी एंड ड्राई लगने लगती है जब आपका ब्लड में शुगर का लेवल बढ़ा हुआ रहता है। नंबर पांचवा, हमेशा भूख लगते रहना। जबकि आपने अच्छे से खा लिया है, अपना डिनर कर लिया है, लेकिन तब भी आपको रात में भूख लगेगी। इसका मतलब ये होता है कि आपके बॉडी में इंसुलिन के लेवल्स जो है वो कम है, जिसकी वजह से आपकी बॉडी को स्ट्रगल करना पड़ रहा है एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स को पाने के लिए। इसीलिए वो आपको सिग्नल दे रही है कि भाई मुझे और खाना दो ताकि मैं उससे एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स जो है वो एब्जॉर्ब कर सकूं। नंबर चौथा, एक्सेस एब्डोमिनल फैट। इसमें होता क्या है कि आपके बॉडी में शुगर का जो लेवल है वो बढ़ा हुआ है। अब शुगर जो है कहीं ना कहीं पे तो स्टोर होगी ही होगी, तो आपकी वो जो शुगर है वो आपके फैट में स्टोर होनी शुरू हो जाती है, खासकर आपके स्टमक एरिया में। इसे हम कहते हैं एक्सेस एब्डोमिनल फैट। नंबर तीसरा, आपके नर्व्स का डैमेज होना, यानी कि अगर आपकी बॉडी में शुगर के लेवल्स बढ़ जाते हैं तो आपके नर्व्स जो होती हैं, जिसको हम कम्युनिकेशन कैरियर कहते हैं, यानी कि अगर आपको कहीं भी कुछ भी महसूस होता है आपकी बॉडी में तो वो नर्व्स की हेल्प की वजह से महसूस होता है। फॉर एग्जाम्पल, मैंने यहाँ टच करा तो मुझे ये टच है इसलिए महसूस हो रहा है बिकॉज यहाँ से जो नर्व है मेरे ब्रेन तक गई और उसे सिग्नल कर रही है कि भाई यहाँ पे कुछ टच हुआ है, यानी कि आपका ट्रांसपोर्टर ऑफ मैसेज कह सकते हैं of the body is called nerve. तो यहाँ पर अगर आपकी बॉडी में शुगर के लेवल जो है वो बढ़े हुए होते हैं तो आपकी जो नर्व्स होती हैं ऑल ओवर द बॉडी वो डैमेज होना शुरू हो जाती है। Number two, dark patches on your skin, मतलब आपके स्किन पर गहरे रंग के डार्क पैचेस होना। इसका मतलब होता है कि आप एकांथोसिस निग्रिकन्स से गुजर रहे हैं। ये कंडीशन होती है जिसमें आपका मेलानिन जो है रेगुलेट हो जाता है और एक जगह पे इकट्ठा होना शुरू हो जाता है बिकॉज आपके ब्लड में शुगर का जो लेवल है वो बढ़ा हुआ रहता है। और सबसे लास्ट सिम्टम और सबसे पहला सिम्टम हमारा टिंगलिंग और नमनेस का एहसास होना, यानी कि आपकी बॉडी में टिंगलिंग का एहसास होगा, जैसे चींटियां चल रही हैं या चींटियों का चलने का एहसास होना भी एक सिग्नल देती है आपकी बॉडी की आपकी बॉडी के ब्लड में शुगर लेवल्स बढ़े हुए हैं। तो ये सोलह मैंने आपको सिम्टम्स बताया जिससे आपको पता चल सकेगा कि आपके ब्लड में शुगर लेवल्स बढ़े हुए हैं। अब बात करते हैं आठ वो ऐसे सिम्टम्स जो आपको बताती है बॉडी कि आप डायबिटिक है। तो नंबर आठवें पे आता है बार बार आपको भूख लगना और फटीग का एहसास होना। अब इसका कॉन्सेप्ट मैं आपको समझाता हूँ और खासकर ये होता है डायबिटिक पेशेंट्स के साथ। होता क्या है कि आपकी बॉडी में एक हार्मोन पाया जाता है इंसुलिन, मैंने ऑलरेडी बता दिया। तो इंसुलिन तो आपकी बॉडी में इनफ मात्रा में बनता है, जिसका काम ये होता है कि खाने से ग्लूकोज को निकाल के आपकी बॉडी के सेल्स तक पहुंचाना, जिससे आपको एनर्जी मिले। लेकिन कई बार क्या होता है आपकी बॉडी के सेल्स इंसुलिन को ही रेजिस्ट करने लगते हैं। अब होता क्या है कि वो बेचारा तो ग्लूकोज लेके आ रहा है, लेकिन यहाँ पे जो बॉडी के सेल्स हैं वही उनको भगा रहे हैं कि हाँ मैं नहीं लूंगा तेरे से ग्लूकोज। तो जो ग्लूकोज है वो आपकी बॉडी में ठीक तरह से एब्जॉर्ब नहीं होता, वो आपके ब्लड स्ट्रीम में ही तैरता रहता है, तैरता रहता है। तो बॉडी तो वो आपकी है, आपको वो दोबारा सिग्नल देती है कि भाई ग्लूकोज ठीक से पचा नहीं है, आप दोबारा से खाना खाओ ताकि मैं उससे ग्लूकोज लेके अपने डेली के काम है जो बॉडी का फंक्शन है वो कर सकूं। नंबर सातवां, आपको बार बार पेशाब जाना पड़ता है, यानी कि एक्सेस यूरिनेशन की प्रॉब्लम आती है। अब देखो आपकी बॉडी जो है बहुत ज्यादा स्मार्ट होती है, वो क्या काम करती है, उसको लगता है कि अगर हमारे बॉडी में शुगर का लेवल बढ़ रहा है ना तो वो यूरिनेशन के थ्रू निकालना चाहती है उसे। और वो निकाल तो देती है लेकिन उसके साथ बहुत सारी और चीजें भी निकल जाती हैं। इसी से हम मिलता जुलता हमारा जो पॉइंट नंबर सिक्स है वो आता है कि आपका वेट लॉस भी होता है अगर आप डायबिटिक पेशेंट होते हैं। इसमें होता क्या है कि जब आप यूरिनेशन के लिए जाते हैं, बार बार यूरिनेट करने जा रहे हैं, तो ना सिर्फ आप पानी निकाल रहे हैं बल्कि आप कैलोरीज भी निकाल रहे हैं। तो जब आप बहुत ज्यादा कैलोरीज को यूरिनेशन के थ्रू निकाल रहे हैं तो आपका जो वेट है वो डिक्रीज होना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से आपको वेट लॉस भी देखने को मिलता है। इसके साथ ही एक्सेस यूरिनेशन के कारण पॉइंट नंबर पांच हमारा ये आता है कि आपको ड्राई माउथ भी देखने को मिलता है। ऑब्वियसली बात है, जब आपकी बॉडी में पानी कम होगा तो आपको ड्राई माउथ देखने को मिलेगा ही मिलेगा। नंबर चौथे पे आता है ब्लर्ड विजन। मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया, अगर आप एक डायबिटिक पेशेंट है तो आपकी आंखों में धुंधलापन आता है, यानी कि आपको धुंधला धुंधला दिखना शुरू हो जाएगा। ये क्यों होता है? क्योंकि आपके आंखों में जो लेंस होता है वो फूल जाता है, स्वेल हो जाता है, जिसकी वजह से आपको ये प्रॉब्लम आती है। नंबर तीसरा, आपके वुंड जल्दी से हील नहीं होंगे और आप बार बार बीमार पड़ेंगे। अगर आप एक ऐसे बंदे हैं जो एक्सपीरियंस कर रहे हैं इस प्रॉब्लम को, आज ही अपना ब्लड में शुगर के लेवल्स को चेक करिए। नंबर टू, ऑलरेडी मैंने बता दिया कि आपको टिंगलिंग का एहसास होना या नमनेस का एहसास होना, चींटियों का चलना या फिर ऐसा एहसास होना कि मेरा हाथ ही नहीं है या पैर ही नहीं है। और फाइनली नंबर पहला, dark patches on your skin. अभी एक ऐसी प्रॉब्लम होती है जिसमें आपकी बॉडी में एक्सेसिव अमाउंट में मेलानिन जो है वो एक ही जगह पे, यानी कि एक पर्टिकुलर एरिया पे निकलना शुरू होता है, जमा होना शुरू हो जाता है, और जिसकी वजह से आपको ब्लैक स्पॉट्स आपकी स्किन पे देखने को मिलते हैं। और ये होता क्यों है? शुगर के लेवल बड़े होने के कारण। ऑलराइट दोस्तों, तो ये कुछ ऐसे साइंस है जिससे आपको पता चल सकेगा कि आपकी बॉडी में जो शुगर के लेवल्स हैं वो बढ़े हुए हैं या नहीं बढ़े हुए। बॉडी जो है आपको बताती है, वो आपको चेताती है, बस आपको स्मार्ट बनना पड़ता है, उसको पकड़ना पड़ता है कि अच्छा ये चीज हो रही है तो ये क्यों हो रही है। Alright, I hope you really like this video. अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो कमेंट में पूछ लीजिएगा, मैं उसका जवाब दे दूंगा। अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं, do join the community, it's free to join. यहाँ पे हम हेल्थ एंड वेलनेस से रिलेटेड कंटेंट बनाते हैं। I see you next time guys, bye.